आज हम आपसे शेयर करेंगे chicken pakora की रेसिपी। ऊपर से बहुत ही crispy करारे, अंदर से जूसी होंगे। साथ ही हम hari chutney भी आपको शेयर करेंगे। ज़रूर इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस तरह से अगर आप एक बार chicken pakora बना लेंगे तो आपको बार बार इस तरीके से बनाने का मन करेगा। तो बहुत ही इजी तरीके से hari chutney और साथ ही हम ऊपर से crispy करारे, अंदर से juicy chicken pakora की रेसिपी आसानी से आपको बनाकर शेयर करेंगे, वो भी घर के मौजूद मसालों से। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। अस्सलामुअलैकुम, welcome to cook with Arfa channel. Channel पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पर एंड तक बने रहिए। तो chicken pakora बनाने के लिए मैंने यहाँ पर हाफ़ के जी chicken के पीसेस ले लिए हैं छोटे छोटे साइज़ में। Chicken बनाने वाले से ही अगर आप कहेंगे कि छोटे छोटे साइज़ में पीसेस कट करके दीजिए, वो आपको बना के दे देंगे। अब हम इसमें कुछ मसाले शामिल करेंगे। एक छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब हम इसमें खुश्क मसाले यानी सूखा मसाला शामिल करेंगे। आधी छोटी चम्मच नमक स्वाद अनुसार, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला का पाउडर, आधी छोटी चम्मच भुना ज़ीरा का पाउडर, एक छोटी चम्मच गरम मसाला का पाउडर, आधी छोटी चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, लाल मिर्च पाउडर एक छोटी चम्मच भर के, एक चौथाई चम्मच हल्दी का पाउडर, सभी को शामिल कर लेंगे। यहाँ पर कुटा हुआ धनिया हम लेंगे एक छोटी चम्मच भर के। इससे हमारा जो chicken है बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे। चाट मसाला ऐड किया है तो बहुत ही चटपटे भी बनेंगे। दो बड़ा चम्मच भर के बेसन ऐड कर लेंगे। साथ ही हम तीन बड़ा चम्मच भर के अरारोट पाउडर, इसे हम कॉर्नफ्लोर भी कहते हैं, शामिल कर लेंगे। इतना शामिल करना है कि chicken में कोटिंग अच्छे से हो जाए और crispy करारे तैयार हो। अब बारीक कटी हुई धनिया पत्ती एक बड़ा चम्मच भर के शामिल कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें एक अंडा तोड़कर शामिल कर लेंगे। अगर आपको पसंद ना हो अंडा तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन इससे बहुत ही ज़बरदस्त हमारे chicken में टेस्ट आता है। और इसमें पानी ऐड नहीं करते हैं अगर हम अंडा शामिल करेंगे तो। अगर आप अंडा को स्किप कीजिएगा तो थोड़ा सा पानी डालकर मिला लीजिएगा, क्योंकि chicken भी अपना पानी छोड़ेगा तो हल्का सा पानी डालकर मिलाना होगा। तो अंडा डालकर आप देख सकते हैं अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने। अब इसके ऊपर हम एक छोटा सा प्लेट रखेंगे और रेस्ट के लिए आधा घंटा के लिए छोड़ देंगे। मेरे पास कम वक्त है, मैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए रखूँगी। अगर आपके पास टाइम ज़्यादा हो तो आधा घंटा के लिए ज़रूर रखिएगा। तो जब तक chicken रेस्ट में है तब तक हम hari chutney रेडी कर लेंगे। बहुत ही चटपटी सी hari chutney तैयार करेंगे। तो उसके लिए एक मुट्ठी भर के धनिया पत्ती लिया है, सात से आठ हरी मिर्च लेंगे, एक छोटे साइज़ का टमाटर लेंगे चार पीस में कट करके, और यहाँ पर एक बड़ा चम्मच भर के दही ऐड कर लेंगे, हाफ लेमन का रस ऐड कर लेंगे। तो रेसिपी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। अब हम इसमें एक छोटी चम्मच भर के भुना हुआ ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर ऐड करेंगे, स्वाद अनुसार नमक शामिल कर लेंगे। बहुत ही चटपटी सी चटनी हमारी रेडी है। तो चलिए अब फटाफट इसे हम सर्विंग प्याले में निकाल लेते हैं।
तो बहुत ही चटपटी सी चटनी है। आप चाहें तो इसमें लहसुन की कलियां भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन उसके बगैर भी बहुत ही टेस्टी हमारी चटनी तैयार हो जाती है, वो भी इजी तरीके से। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगा हमें, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। chicken pakora के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। रेस्ट के लिए 15 से 20 मिनट पूरे हो चुके हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं chicken बहुत अच्छे से मैरिनेट हो चुका है। तेल को गर्म कर लिया है, तो चलिए फटाफट ड्रॉप कर लेते हैं इसमें chicken को। तो एक एक पीसेस को अलग-अलग जगहों पे ड्रॉप करना है, जितना आ जाए हम शामिल कर लेंगे। तो सभी chicken को मैंने यहाँ पर शामिल कर लिया है। अब अच्छे से chicken pakora को थोड़ा सेट होने देंगे, उसके बाद ही इसमें चम्मच लगाना है। तो अच्छे से सेट हो चुका है। मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है, बिल्कुल crispy करारा जब तक ना हो जाए, अंदर से बिल्कुल जूसी ना हो जाए। तो उसके लिए आपको मीडियम फ्लेम पे ही शुरू में रखना है। तेल अगर ज़्यादा गर्म है तो बस यहाँ पर आप देख सकते हैं chicken अच्छे से पकना शुरू हो चुका है। 8 से 10 मिनट लगते हैं इसे अच्छे से फ्राई करने में। अगर आप हाई फ्लेम पर इसे ज़्यादा पकाना शुरू कर देंगे तो ऊपर से कलर आ जाएगा और लेकिन अंदर से पकेगा नहीं। बस आप देख सकते हैं ऊपर से भी पक रहा है, अंदर से भी पक रहा है, क्योंकि मैं मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे फ्राई कर रही हूँ। तो यहाँ पर अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे फटाफट निकाल लेंगे। तो बहुत ही इजी तरीका है, घर में मौजूद मसालों से इतने अच्छे से crispy करारे chicken pakora तैयार हो जाते हैं। आप इजीली घर पर ढेर सारे chicken pakora इस तरीके से बना सकते हैं। बच्चे बड़े इस chicken pakora के दीवाने हो जाएंगे। तो चलिए अब फटाफट हम इसे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर chicken pakora को मैंने निकाल लिया है। बहुत ही अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। इसी तरीके से बचे हुए जो chicken है उसे भी हम फ्राई करके शामिल कर लेते हैं। और अब जो तेल भी गर्म है, फ्लेम को ऑफ कर लिया है, उसमें हम हरी मिर्चों को फ्राई कर लेंगे। साथ ही हम करी पत्ता भी शामिल करेंगे। आपकी मर्ज़ी, यहाँ पर जितने भी मिर्चें ले सकते हैं। बस मिर्चों के बीच में कट ज़रूर लगाकर शामिल कीजिएगा। करी पत्ता थोड़ा सूखा हुआ था हमारा, इसलिए यहाँ पर मैंने एक मुट्ठी लिया है। और अगर आपके पास बिल्कुल ताज़े ताज़े हैं तो 8 से 10 ले लेंगे। बहुत ही टेस्टी इससे आपके chicken pakora लगेंगे, साथ ही खाइएगा तो। और सर्व करने में भी बड़ा अच्छा लगता है इस तरीके से अगर हम chicken pakora के ऊपर शामिल करते हैं, इसका लुक ही चेंज हो जाता है। अगर आप इस तरीके से मिर्चों और करी पत्ता को शामिल करेंगे तो आप देख सकते हैं कितना लाजवाब हमारा chicken pakora तैयार है। मिर्चों ने इसके लुक को बढ़ा दिया है, साथ ही हमने hari chutney को भी रख लिया है। और अब हम आपको chicken की crispy होने की आवाज़ सुनाते हैं। chicken pakora कितने ज़बरदस्त तरीके से crispy करारे तैयार हुए हैं।
तो आप आवाज़ सुन सकते हैं। और इसके ऊपर हम थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर ऐड करेंगे। ऊपर से हम लेमन का रस शामिल करेंगे और अंदर से जूसी, ऊपर से crispy करारे बहुत ही लाजवाब बने हैं। खुशबू भी बहुत ही बेहतरीन है और टेस्ट में बहुत ही लाजवाब रेस्टोरेंट जैसा हमारा chicken pakora तैयार हुआ है। hari chutney के साथ लगाइए और इंजॉय कीजिए। घर में बड़े बच्चे सभी को पसंद आएंगे। तो रेसिपी पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इस तरह की आसान सी नई नई रेसिपी इंशाल्लाह आपको ज़रूर शेयर करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।